नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। दिल्ली एनसीआर की हवा पिछले कई दिनों से जहरीली बनी हुई है। हालांकि बारिश ने प्रदूषण को कम जरूर कर दिया था, लेकिन ये एक बार फिर बढ़ने लग गया है। दरअसल पंजाब में पराली जलाने के मामलों में फिर से बढ़ोतरी दर्ज की गई है। सूबे में सोमवार को 1624 पराली जलाने के मामले सामने आए हैं, जबकि बीते दिन यानी 12 नवंबर को नौ सौ सत्तासी पराली जलाने के मामले सामने आए थे। एक दिन में तीन सौ सैंतीस मामले बढ़ गए हैं। सबसे ज्यादा Bathinda जिले में पराली को जलाया गया है। यहां दो सौ बहत्तर जगहों पर पराली जलाने के मामले दर्ज किए गए हैं। दूसरे नंबर पर संगरूर जिला रहा है। यहां दो सौ सोलह जगहों पर पराली जलाई गई है। बताते चले कि पंजाब में अब तक छब्बीस हजार तीन सौ इकतालीस पराली जलाने के मामले सामने आ चुके हैं। वहीं सूबे का Bathinda शहर सबसे ज्यादा प्रदूषित रहा है। यहां का ए क्यू आई तीन सौ अस्सी रिकॉर्ड किया गया। देर रात पटाखे फोड़े जाने के बाद सोमवार को दिल्ली की वायु गुणवत्ता खराब श्रेणी में पहुंच गई है, जबकि इस मुद्दे पर राजनीतिक घमासान शुरू हो गया है और आम आदमी पार्टी और बीजेपी इसके लिए एक दूसरे को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। बारिश के कारण मिली राहत के बाद राजधानी में प्रदूषण के स्तर में उछाल दर्ज किया गया है। सुबह सुबह धुंध छाई रही। दिल्ली में रविवार को आठ सालों में दिवाली के दिन सबसे अच्छी वायु गुणवत्ता दर्ज की गई। चौबीस घंटे का औसत वायु गुणवत्ता सूचकांक शाम चार बजे दो सौ अठारह पर पहुंच गया, लेकिन राहत अल्पकालिक भी थी क्योंकि सोमवार को ए क्यू आई तीन सौ अट्ठावन दर्ज किया गया। सी पी सी बी के आंकड़ों के मुताबिक दिल्ली में पिछले साल दिवाली पर ए क्यू आई तीन सौ बारह, दो हज़ार इक्कीस में तीन सौ बयासी, दो हज़ार बीस में चार सौ चौदह, दो हज़ार उन्नीस में तीन सौ सैंतीस, दो हज़ार अठारह में दो सौ इक्यासी, दो हज़ार सत्रह में तीन सौ उन्नीस और दो हज़ार सोलह में चार सौ इकतीस दर्ज किया गया था।